सो भाई लोग कैसे हो और आज है फ्राइडे और फ्राइडे को आता है M.I.U.I का ग्लोबिल बीटा रॉम अपडेट और आज भी आ गया है और एक लेटेस्ट ग्लोबिल बीटा रॉम जसका बीट नबर है 9.3.14 और इस वीडियो में आपको फूल डीटेल के साथ कीएर करने वाला हूँ इस बीट नबर में आपको क्या क्यान है चेस देखने को मल जाएगा कौन्से कौन्से नएए फीचर्स देखने को मल जाएगा कौन से कौन से प्रॉबलम थे जी से पूरे fix कर दिया गया है और एपडेट आपको कौन से कौन से डिवाइस में आपको मिलेगा और Android 9.0 Pie का अपडेट आपको कौन से डिवाइस में मिलेगा सारे बाते मैं इस वीडियो में आपको cover करने वाला हूँ सो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना है सो दाउड एनिमों होस्टिंग टाइम लट्स का स्टार्टेट सो गई सबसे पहले तो मैं आप सबको बताना चाहता हूँ यह जो अपडेट है 9.3.14 यह सिंपली रिलीस किया गया है कुछी डिवाइस के लिए जैसे मैं आपको बोल देता हूँ और डिस्प्ले पे मैं एक फोटो भी आपको दे दूँगा जिसे आप देख सकते हूँ सो सबसे पहले आप धियान से सुनिए Redmi 3S, Redmi Note 4 MTK, Redmi Note 3 Special Edition, Redmi 4X, Redmi 5S, Redmi 4A और यह पर Mi Mix 2, Redmi Note 5A, Redmi Y1 Lite, Redmi Note 5A Prime, Redmi Y1, Mi 6, Mi Mix 2, Redmi Note 5, Redmi Note 5 Pro, Mi Note 2, Mi Mix, Mi Mix 2S, Poco F1, Mi 8 और यहाँ पर Redmi 6A, Redmi 6, Mi Mix 3, Mi Redmi 5A, Redmi Note 5, Mi Note 3, Mi 5S Plus, Mi 8 Pro, Redmi Note 6 Pro, Mi 8 Lite और Redmi Note 6 Pro Indian variant और यहाँ पर Mi Mix 3 इन सारे डिवाइस के लिए यह अपडेट को रोल आउट किया गया है तो अब इन सारे डिवाइस के लिए आप इस अपडेट को कर सकते हो डाउनलोड करके और अगर हम लोग बात करें Redmi Note 4 और Redmi Note 5 की तो यहाँ पर इन दोनोड इवाइस में अभी तक अपडेट क्यों नहीं आया तो यहाँ पर इस बार भी लिखा गया है Delay to System Error तो उसका सिस्टेम में कुछ प्रॉब्लेम होगा, कुछ सिस्टेम में Error होगा इसलिए इस अपडेट को भी सस्पेंड कर दिया गया है Redmi Note 5 और Redmi Note 4 के लिए अगर आप एक Redmi Note 6 Pro यूजर है तो आप हो जाईए खुश यह जो अपडेट है 9.3.14 इसमें आपको Android 9.0 Pie का अपडेट आपको देखने को मल जाएगा तो अगर आपके पास है Redmi Note 6 Pro तो आपको इस अपडेट को करने के बाद अपना जो अपरेटिंग सिस्टेम है और Redmi Note 6 Pro का Android 9.0 Pie पे कनवर्ट हो जाएगा तो काफी है चाब बात है Redmi Note 6 Pro यूजर्स के लिए मैं इस वीडियो में उसका रहा हूँ Redmi Note 5 Pro और यह जो अपडेट है 9.3.14 यह अपडेट मुझे मिला था 144 MB के आसपा से अपडेट मुझे मिल गया था और इस अपडेट में क्या क्याना है फीचर्स मिल जाता है चलिए देख लेते हैं तो सबसे पहले अगर हम लोग जाएंगे simply what's new पे तो यह पर आपको what's new पे हर बार की तरह आपको एक चीज़ देखने को मल जाएगा improved system stability and security performance तो हम लोग इसे छोड़ रहते हैं अगर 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 आप लोग जाएंगे यहां पर home page पे तो यह पर me pay का जो लोगो था उसे चेंज करके एक दूसरा लोगो को add किया गया है जो काफी अचा बात है और देखने में भी काफी बढ़िया लग रहा है अब इस्तमाल करते हो app world का क्लम पर app world पे दिन बे दिन add ही आता जा रहा है यहां पर देख सकते हो recommended पे एक add बहुत सारा lots of advertisement आपको यहां पर देखने को मल जाएगा जो मुझे यह ठीक नहीं लगता अब मी वालों को चाहिए थोड़ा साइड काम कर देना चाहिए जो system application है उन पे भी add पे add add पे add डाला जा रहा है तो यह अच्छा बात नहीं है कुछ जादा आपको यहां पर changes नहीं मिलता है 9.3.14 के अब्रेट में बस मुझे इतना ही बताना था आपको सो अगर आपको यह वीडियो पसंद आईए तो please hit that like button सो अगर आपने लाइक कर दिया सो thank you so much और अगर अपने इस चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe कर ले क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा ही वीडियो लाता रहता हूँ सो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आपका दिन शूभ हो